नमस्कार सात्यूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल इस्टोरिकल ओप राजस्थान एक्सवागत है आज की वीडियो होगी एपनी राजस्थान जीके से सम्मादित जिसमें अपन चर्चा कर रहे हैं दोस्तु राजस्थान जीके में दोस्तु जेतने भी पिछ क्योंकि लाश्थ दोस्तु 15 या 20 मिनट की वीडियो होने वाले है ठीक है तो वीडियो के अंद तक बने रहेगा दोस्तु आपके लिए जरूर बेनीफीसल होने वाले है ठीक है तो दोस्तु आज का सबसे पिला क्योंसन है अपने पास निमने लिक्त में से कौनसा मतलब की चित्रकला है दोस्तु इसकी स्कूले कितनी है चार स्कूले है तो चार स्कूले कौन कौनसी एक तो मेवाड स्कूल है एक मारवाड एक हाड होती एक ढुंडाड ठीक है तो यहां पर सबसे पहले मेवाड की बात की जारी तो मेवाड के अंतरगत एक तो नाद्वार के अंदरगत ठीक है, मारवार की बात करे है, तो किसंगड और नागर जो सहीलिया है दोस्तों ये मारवार से सम्द्धित है, तो और कौन-कौन सी आती तो जोदपूर, बीकानेर, जेसिलमेर, शिरोही, अजमेर और भिनाई, ये कहाँ से संब्देत है तो ये भी मारवाzh से संब्सेंद दी तो ये ऐievousन भी अपना सब्सेंद यापशन बना उप्सें भी हो जाएगा हाडोती की बात खरें दोस्तू हडोती सकूल की बात डेंडे के राजपूत पेंटंग से सीर्षक, 1916, में किसमें पुlement लिखी दोस्तों, तो राजपूत जो पेंटंग, यह सीर्षक है दोस्तों, इस है नाम से 1916 में एक पु diarrhea कि लेगी, किसके द stunning- reverse लिखी गी तो इसका Espas na Right mister क्या हुज़ जाएगा दोस्तों, कुमार स्वामी ये ठीक है अगले क्यों देखिए राजस्तानी चित्रकला का सबसे पहला वेग्यानिक वर्गी करन किस ने किया तो ये ओल्रेडी ये पंचर्चा कर चुके दोस्तू आनंद कुमार चित्रकला ए तो इसका वर्गी करण किया है किस विद्वान ने अपने शे राजस्तानी का विगयानिक विभाजन किया दोस्तो क productive पूचन ने का तरीका अलग अलग दोस्तों इसे ही कुषन वापस पूच जाए गे लेकिन तरीका चेंज कर देगे दोस्तु ठीक है या तो मिलान वाले क्यूशन पूछ लेगे या दोस्तु मतलब की इसी क्यूशन को किसी ओर टाइप से मतलब की पूछ लेगे तो यहां पर अपना राइटन सरी क्या हो जाएगा अनंद कुमार स्वामी है जो की राजपूत पैंटिंग से पूश्त कालम है वही तो यहां पर दोस्तो स्वाइप परताब सिंग के समय है ठीक है स्वाइप परताब सिंग के समय है दोस्तो इनकी मतलब की जेपूर चित्रकला सेली की विशेज परगतिवी दोस्तो ठीक है अगला क्यूशन देखिए तिरलोग हिरानन्द और साहिब राम और राम जी दास किस देशी रियासत से चितरकार देशतों तो यहाँ पे एक तो तिरलोग हिरानन्द और साहिब राम और राम दास जी यह दोस्तों कौन सी देशी रियासत के चितरकार है दोस्तों तो ये अपने जेपुर रियासत से सम्मादीत है संत साहिब राम का दोस्तों आपको पता है तो अदमकद भी क्या सकते है और पॉर्ट्रेट चित्र से ली बीा सकते है गली क्यूसन देखिये नेमन में से कौन सी चित्रकला सेली जो मुगल चित्रकला सेली से सरवाधिक प्रवाइट थी दोस्तों तो मुगल चित्रकला सेली से सरवाधिक जो सेली प्रवाइट होने वाली जेपूर है ठीक है तो मुगल सेली का सरवाधिक जो प्रवाइट पड़ा वो कौन सी सेली में पड़ा जेपूर का इंदरगर ठीक है अगले कि उसने 28 स्ताबदी में मतलब कि जेपूर का प्रख्यात पोट्रेट चित्रकार को था तो इसके बारे में उल्रेडी चर्चा कर चुके दोस्तों बहुत इंपोर्टेंट कि उससे ने साहीब राम है साहीब राम जो की पोट्रेट चित्रकार से समंदित है जो की सबसे पहला जो चित्र बनाया वो खिसका बनाया इस्वरी सिंग का ठीक है इस्वरी सिंग का दोस्तों सबसे पहला चित्र बनाने वाला कोण है साहीब राम जो की पोट्रेट या आदमकद के रूप में पूरस होते हैं उनके चेहरे पर चोट और चेचक के दाग पर्दिशित किया जाते हैं तो जेपूर जो सहली इसमें दोस्तों यह विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् एक तो मतलब की जो पूर्सों के चेहरे होते हैं और पर मतलब की चोट या चेचक के दाग लगाए जाते हैं ठीक है और यहां पर जो कुरान पढ़ती हुई सहजादी के मतलब चितर बनाया गया और फकीरों को भिकसा देती हुई मतलब की जो सित्री है उसकी मतलब चितर बना वाला है ठीक है अगले की उसन है कोटा के किस आसक के काल में सिकार के द्रश्य कोटा चित्रकला सेली की विशेष्था बन गई दोस्तों तो कोटा के किस आसक के काल में दोस्तों जो सिकार जो सिकार के द्रशी है दोस्तों कोटा तो चितर कला सेली के अंदर की एक विशेशता बन गई सिकार के द्रशी है दोस्तों एक कोटा सेली की विशेशता बन गई तो यहाँ पर अपना राइटन सेरी क्या हो जाएगा यह अपने राव उमेद सिंग की सम्दित है सवाई उमेद सिंग पर्थम के जो सासन काल है इसको मतलब कि कोटा सेली का चित्र सेली का मतलब उतकर्ष्ट काल या सुरन काल माना जाता है ठीक है आगले क्यूषने कोटा चितरकारी के मुखी विशिश्ता क्या है है। सिकार के द्रसे दिखाये गए। जहां पे नारियू के द alimentos वाई हातियों की लड़ाय दूस्तो जेपूर से सम बन दीते है। और उत्सव दर्शे की बात करें। दोस्तों यह उत्सव दर्शे ज्यादा तर जेपूर के हैं उसके बाद बूंदी के आते हैं अगला क्यूशन देखिए बिकानेर चितर सेली में किस बिकानेर सासक के समय मतलब कि उस्ता परिवार ने हिंदू कताओं के आदार पर बना कर मतलब कि बहुत चितर बनाए तो यहां पर जो बिकानेर चितर सेली है दोस्तों बिकानेर के सासक किस के किस बिकानेर के सासक के समय मतलब कि चितर बनाने वाले वह मतलब कि बिकानेर आगे और मतलब कि जो हिंदू कताओं को आदार बना कर यहां पर चितर बनाते थे दोस्तों ठीक है तो यहाँ पे जो बिकानिर सेली है इसका जो स्वन्ड काल किसका है दोस्तु अनूप सींग का जो समय है दोस्तु यह मतलब बिकानिर सेली का स्वन्ड काल कहलाता है ठीक है चितरकार अली रजा और अहमद रुकनुदीन और रामलाल जी किस चितरकला सेली से समन्दित है यहां पर अली, रजा, अहमद, रुकनुदीन और रामलाल जी यह किस चितरकला से समंधित हैं तो यहां पर अपना राइटान से रोजएगा बिकानुदीन से समंधित हैं अगले क्योश्चन देगी नेमनलेक्ट में से कौन सा चितरकार बिकानीर, चितरकला सेली से समंदित नहीं है ठीक है अगले क्यूशन है चितरकला के संद्रम में निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है तो यहां पे दोस्तों कौन सा विकल्प सही नहीं है तो सालिक राम बक्साराम नंदराम यह दोस्तों अलवर सेली से समंदित है ठीक है तीनों के तीनों द डालू का नाम याद रखाना यह कोटा से समंदित है और रगुनात है दूस्तूं और गोविंद्रा में ठीक है जो की कोटा से लिकी चितरकार है चोखेलाव जो मेल है दूस्तू चोखेलाव बिकांडी से लिका समंद नहीं ठीक है चोखेलाव का जो समंद है दूस्तू कां से समंदिता जोधपूर से समंदिता ठीक है चोक्छलाव मेलकाफिर समंदिता दोस्तों जोधपूर से समंदिता ठीक है तो यह अपना D option गलत होने वाला है ठीक है अगला क्यूशन देखिए उस्ताद केलाने वाले चितरकार के भीती चितर किस नगर में बनाए गए गए तो यहाँ पर इपना राइट अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों उस्ताद की बात करते हैं दोस्तों बिकानेर में चला जाना सिदा साथ ठीक है अगला कि उसने नाथू, मुराद, रामलाल, अली रजा चितरकारो का समन्द किस चितर सेली से रहा है दोस्तों तो नाथू, मुराद, और रामलाल, और अली रिजा अली रिजी का नाम सुनना है दोस्तों और बिकानेर में चले जाना ठीक है अली रिजा रुकनोदीन है इसके लाग और कौन से है दोस्तों यह मतलब कि नातु है मुराद है रामलाल है दोस्तों किस समझ देता बिकानेर से समझ देता ठीक है एगला क्यूशन देखिए असीर खार, रुकनोदीन, चंदुलाल यह दोस्तों अपने उल्रेडी चर्चा करके है दोस्तों इस क्यूशन का राइट अंसर क्या हो जाएगा रुकनोदीन है चंदुलाल है और यह असीर दोस्तों का से समझ देता बिकानेर से समझ देता ठीक है अगला क्यूशन देखिए जलावार शेली की राजपूत पेंटिंग किस राजपूत पेंटिंग स्कुल के अंदर के देता था तो यह अपना राइटन सेर क्या हो जाएगा यह हार टूति के अंदर के आता था ठीक है हाड़ुति के अंतरिकत और वोफ कॉंसी आती है तो एक जालावाड है एकjerumbhra दोस्तो एक दुगारी नामक वर्ण सतान है जो कि मतलब कि इसका पीन फीर में अगला क्योदियो कि उस्टेंच आथी औरना फिर चराक प्रसथा दूस्तुों यहां पर मक्रा नं //o उमेजितंग के दूस्तूं पस्पक्स्यूं के चित्रकला से समनदिता जो की बूंदी करते ठीक है धूसें दिखिए वर्षा में नाचते हुएices राजेस्तान की कि स्थित्रकला तो यहां पर बतलब कि किसके सिवाई मतलब कि सभी सेलियां ढूंडार के अंदरगत आती है तो यहां पर दोस्तो बुंदी के महल है दोस्तो राज मेल जिसके मतलब चितरसाला बनाए कि जिनके अंदरगत यह किसकी देन है तो यह राव महाराव उमेद सिंग की ठीक है महाराव उमेद सिंग के दोरा एक चितरसाला का निर्मान करवाए गया जो कि बुंदी के राज मेलू में इस्तित है ठीक है अगला कि उसन दिखिए बुंदी के गड़ पे पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देगा चैनल को सब्सक्राइब कर देजिगा ठीक है तो चित्रकला से समधित अपने पास लगबक 60 क्यूशन और होने वाले हैं ठीक है तो मतलब कि कल चित्रकला का टोपिक बना पूरा हो जाएगा उसके बाद नहीं टोपिक थL्थ एक कर दो अथ, झाओ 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 से से लगे अगाइगा है तो अबने कर दो कर दो दोषीन प्राइब चालब कर दो फोपिक है उल दól हो तो तो क्ला हो थो भाइब से बाहता हूबकि सुछ नहीं है कर दो आख समय को चुक्क्त है तू आया है